हेलो दोस्तों दोस्तों आप सभी का मेरे चैनल पर स्वागत है। मैं आज थर्ड लेसन संभव की भूल के question answer समझा रही हूँ। आपको मेरे चैनल पर आपकी बुक के दूसरे चैप्टर्स के वीडियो भी मिल जाएंगे, आप प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हो। तो चलो मैं शुरू करती हूँ। नेहा और संभव कौन थे? तो इसका आंसर देखिए, नेहा और संभव दोनों जुड़वा भाई बहन थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेहा और संभव में क्या विशेष बात थी? तो इसका आंसर देखिए, नेहा और संभव दोनों की शक्ल सूरत एक सी थी पर स्वभाव अलग था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, संभव को किस चीज़ का शौक था? तो इसका आंसर देखिए, संभव को बाहर की खाने पीने की चीज़ों का शौक था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, संभव घर पहुंचकर क्यों रोने लगा? तो इसका आंसर देखिए, पेट में तेज़ दर्द होने के कारण संभव घर पहुंचकर रोने लगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, माँ ने ऐसा क्या कहा कि दुकानदार घबरा गया? तो इसका आंसर देखिए, माँ ने जब उसकी शिकायत करने की बात कही तो दुकानदार घबरा गया। लिखित का फर्स्ट क्वेश्चन देखिए, संभव को रुपये किसने और क्यों दिए? तो इसका आंसर देखिए, संभव को पिताजी ने कॉपी खरीदने के लिए रुपये दिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेहा संभव से चाट खाने के लिए क्यों मना कर रही थी? तो इसका आंसर देखिए, चाट वाले का सामान खुला था और उस पर मक्खियां भिन भिना रही थी, इसीलिए नेहा संभव को चाट खाने के लिए मना कर रही थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, घर पहुंचकर संभव ने मां को रोने का क्या कारण बताया? तो इसका आंसर देखिए, संभव के पेट में तेज़ दर्द होने के कारण वह रो रहा था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, दुकानदार ने दवाई वापस लेने से क्यों मना कर दिया? तो इसका आंसर देखिए, दवाई की शीशी खुली होने के कारण दुकानदार ने उसे लेने से मना कर दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, उपभोक्ता के अधिकारों के संबंध में माँ ने नेहा को क्या समझाया? तो इसका आंसर देखिए, माँ ने नेहा को समझाया कि अगर दवाई की आखिरी तारीख निकल चुकी हो तो दुकानदार को दवाई वापस लेनी ही पड़ेगी। यह उपभोक्ता का अधिकार है, हमें अपने अधिकारों के लिए अवश्य बोलना चाहिए। इस पर सरकार ने एक कानून भी पास किया है। जो नेक्स्ट बिट है, सही उत्तर चुनकर सही का टिक लगाइए। उसका फर्स्ट देखिए, विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका आंसर है पंद्रह मार्च। नेक्स्ट देखिए, ख, सन उन्नीस सौ छियासी में सरकार ने कौन सा कानून पास किया? तो इसका आंसर है ख, उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम। लास्ट देखिए, माँ ने संभव को दवाई क्यों नहीं पिलाई? तो इसका आंसर देखिए, दवाई की आखिरी तारीख निकल जाने के कारण। धन्यवाद।